हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। आज हम सी ओ वी का नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज का टॉपिक है variational problems in parametric form. ठीक है, वेरिएशनल जो प्रॉब्लम है parametric form है, मतलब एक्स और जो वाई होंगे किसी और के फंक्शन होंगे। ठीक है, किसी और वेरिएबल के फंक्शन होंगे। ठीक है, देखते हैं, let's start. Variational problem based on parametric form. While investigating a given functional, जो हम, हम जब गिवन फंक्शनल को इन्वेस्टिगेट करते हैं तो इसके बारे में देखते हैं कैसे फंक्शन निकालना है। I Y X, X one से एक्स टू हमें लिमिट दे रखी है, F X Y Y dash D X, इसे इक्वेशन वन ले लिया। ठीक है, फॉर एन एक्सट्रीमम, ये एक्सट्रीमम के लिए it is more convenient and sometimes advisable to obtain the solution in parametric form. ठीक है, ये कभी-कभी देखो जब हम parametric form में मतलब एक्स को दूसरे का फंक्शन लिख लिया, x is equal to X T और y equal to Y T. ठीक है, ये थोड़ा आसान हो जाता है हमें, ये फंक्शन हमें एक्सट्रीमम निकालना थोड़ा आसान हो जाता है। ठीक है, then the function, functional one will be reduce to the following form. ठीक है, जब हम, जब हम x equal to X T रखेंगे, मतलब एक्स को हम दूसरा x equal to X T रख दिया, y equal to Y T रख दिया, मतलब एक्स को हमने दूसरा फंक्शन ले लिया टी के उसमें, मतलब जैसे एक्स ले लिया हमने टी स्क्वायर ले लिया, वाई भी हमने टी, टी क्यूब ले लिया। ठीक है, माना हमने टी स्क्वायर और टी क्यूब ले लिया। ठीक है, ये क्या हो गया, वाई क्या हो गया, टी का फंक्शन हो गया। ठीक है, टी के फंक्शन हो गए, तो हम देखो फिर रिड्यूस किस में होगा, देखो जब हमने x equal to X T रखा और y equal to Y T रखा, फिर हम क्या करेंगे, देखो तो हमारा देखो वाई इक्वल टू, तो हमारा वाई एक्स के फॉर्म में था, तो वाई एक्स के फॉर्म में कैसे आएगा, वाई डी वाई बटे D T upon D X बटे डी टी। ठीक है, वाई डैश क्या हो जाएगा, वाई डैश क्या होता है, डी वाई बटे डी, डी एक्स होता है ना। ठीक है, तो हम अगर ऊपर नीचे इसमें मल्टीप्लाई कर दे तो हमारे पास देखो D C D T, sorry D T से डी टी कट जाएगा, तो हमारे पास क्या आएगा, डी वाई बटे डी एक्स आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा यहाँ से जो वाई डैश था हमारा क्या था फंक्शनल, हमारा एफ था, F equal to, F equal to X, F किसके फॉर्म में था, एक्स वाई वाई डैश है। ठीक है, वाई डैश क्या होता है, डी वाई बटे डी एक्स। ठीक है, तो हमने इसको, हमने एक्स को भी चेंज कर दिया टी के फॉर्म में और वाई को भी टी के उसमें कर दिया, तो हमारा वाई डैश क्या आएगा यहाँ से, तो हमारे देखो वाई डैश हो जाएगा डी वाई बटे D X equal to D Y बटे D T upon D X बटे डी टी। ठीक है, मतलब जब हम वाई को भी टी से टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, एक्स को टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने के बाद हम डी वाई डी वाई बटे डी एक्स हो जाएगा डी वाई बटे D T upon D X बटे डी टी। ठीक है, मतलब हम वाई डैश टी के फॉर्म में और एक्स डैश टी, तो हमारा डी वाई बटे डी एक्स आएगा। ठीक है, तो हमारे ये देखो यही लिखा हमने I X T comma Y T integration T one से T two तो हमारा लिमिट भी चेंज हो जाएगी क्योंकि हमने एक्स को टी के उसमें कर दिया है, एक्स टी के फॉर्म में है, वाई भी टी के फॉर्म में है, तो हमारी लिमिट जो हमारी एक्स से था, एक्स वन से एक्स टू था, वो भी चेंज हो जाएगा, तो टी के रिस्पेक्ट में होगा, ठीक है। जैसे हम इंटीग्रेशन में करते थे, अगर हमने कोई कोई हमारा हम किसमें चेंज करते थे, मतलब हमने ऐसे one plus c square x square आ गया, ठीक है, एक्स स्क्वायर आ गया, तो हमने इसको अगर हमारे पास ऐसे इंटीग्रेशन आ गया एक्स अपॉन, ये कांस्टेंट को हटा देते हैं हम, वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है, तो one minus x x square d x आ गया, तो हमने वन माइनस एक्स स्क्वायर को हम टी लेते थे, तो हमारा क्या होती थी लिमिट अगर जीरो टू वन दे रखी है तो हमारी लिमिट भी चेंज होती थी, ठीक है। लिमिट अगर जीरो टू टू दे रखा है, यहाँ पे हमने टी स्क्वायर ले लिया, कुछ भी ले लिया, ठीक है, तो हमारी लिमिट भी चेंज हो जाती थी, ठीक है। तो लिमिट चेंज होगी तो सेम यहाँ पर भी हमारी क्या होगी, लिमिट चेंज होगी, ठीक है, टी के रिस्पेक्ट में लिमिट आएगी, तो ये आएगा टी वन से T two f x t, हमारा एक्स एक्स जो एक्स वाई वाई डैश था वहाँ पर आएगा एक्स की जगह पर एक्स टी आएगा, वाई की जगह पर वाई टी आएगा, ठीक है, और वाई डैश जो वाई डैश क्या आएगा y dot t upon x dot t, और यहाँ पर डी एक्स की जगह पर आएगा x equal to x t का फंक्शन था, तो ठीक है, तो डी एक्स क्या हो जाएगा x x dot t d t, ठीक है। मतलब ये जो डॉट है देखो यहाँ पर डॉट का डॉट का मतलब where the integration is taken along the line, इस लाइन के अलोंग लिखा है x is equal to x t और y equal to y t for T one, जो हमारी टी की लिमिट है टी वन से टी टू तक है, ठीक है। एंड अ डॉट, जो डॉट लिखा है पर denote the derivative with respect to t, ये डॉट क्या है, डेरिवेटिव है विथ रिस्पेक्ट टू टी के रिस्पेक्ट में हमारा डेरिवेटिव है, ठीक है। तो it it is to be noted, तो हम ये नोट करते हैं that after transformation of variables, हम जब वेरिएबल को ट्रांसफॉर्म करते थे इंटीग्रेट इन टू, जो टू में इंटीग्रेट होगा does not contain t explicitly and with respect to the variable x dot and y dot is a homogeneous function of the first degree, ठीक है। जो हमारे पास क्या मिलेगा, ये होमोजीनियस फंक्शन मिलेगा, ठीक है। होमोजीनियस देखो यहाँ पर ये पूरा नहीं देखा है, यहाँ पर देखा है इट फॉलोज द फंक्शनल, जो हमें फंक्शनल मिला, ठीक है, यहाँ पर ये पूरा नहीं देखा, ये देखो it follows the functional I x t y t is not an arbitrary functional of the form, ठीक है। ये क्या है, इस फॉर्म में नहीं है, ठीक है, इस फॉर्म में नहीं है, ठीक है, ये इस फॉर्म में नहीं है, is not of the form, ठीक है। टी वन से two T two t x t y t x dot t y dot t के फॉर्म में नहीं है वैसे, ठीक है, ये उसी फॉर्म में है एफ के, एफ को हमने क्या बदल लिया, इस फॉर्म में चेंज कर, लेकिन ये फॉर्म में नहीं है, मतलब टी का फंक्शन नहीं आएगा, एक्स टी अलग से नहीं आएगा, वाई टी ऐसे फॉर्म में नहीं आएगा। That depends on two functions, ये सिर्फ दो फंक्शन के इसमें डिपेंड करता है, x t and y t, but only an extremely particular case of such a functional since it it sorry since its integrate does not contain t explicitly and is homogeneous function of the first degree in variable x dash and y dash, ठीक है। जब हम इसको चेंज करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास क्या आएगा, ये क्या आएगा, होमोजीनियस फंक्शन आएगा और टी एक्सेप्टली, ठीक है। देखो अभी इसके बाद क्या आएगा, यहाँ पर एक थ्योरम आएगी। देखो इसको प्रूफ करने के जब हम कहने का मतलब है ये क्या होगा, ये चेंज नहीं होगा, ठीक है। जब हम अगर इसमें पैरामीटर हम चेंज कर दे, जैसे हमने x equal to x t ले रखा है, ठीक है, अगर हम दूसरा पैरामीटर ले ले एक्स इक्वल टू दूसरा फंक्शन ले ले फाइव टी और वाई इक्वल टू ये क्या हो गया जाई टी और ये हो गया जेड टी ले लिया, हमने दूसरे फंक्शन ले लिया, अगर पैरामीटर दूसरा ले लिया तब भी हमारे पास क्या आएगा, जो हमने फर्स्ट जो दूसरा फॉर्म आएगा तब भी क्या आएगा हमारे पास वैसे ही आएगा, ठीक है। ये क्या होगा, चेंज नहीं होगा, हमारे पैरामीटर में चेंज नहीं होगा, सिर्फ किस पर डिपेंड करेगा ये टी पे, ठीक है। जो हमने टी लिखा है does not contain t exceptly, exceptly t लिख लिख रखा है ना, ठीक है। जब हम पैरामीटर हम इसके चेंज कर देंगे तो ये क्या है, फंक्शनल में कोई चेंज नहीं होगा। देखो arbitrary, not an arbitrary functional, ठीक है, ये आर्बिट्री नहीं है, ठीक है। देखो it were were to choice any other parametric representation और डिजायर्ड कर्व एक्स इक्वल टू, देखो हमने अगर दूसरे पैरामीटर ले लिए, किसी दूसरे का फंक्शन ले लिया, देखो एक्स इक्वल टू टाउ लिखा है, एक्स टाउ और y equal to y tau, then the functional I x y would be reduce to of the form, किसमें रिड्यूस हो जाएगा, इस फॉर्म में रिड्यूस होगा, ठीक है। जैसे हमारा वहाँ पर टी के फॉर्म में हो रहा था, इस फॉर्म में, उसके बाद इस फॉर्म में रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब ये क्या होगा, integrate of the functional I does not change its forms, इस फॉर्म्स हमारा फॉर्म क्या होगा, चेंज नहीं हो रहा। When the parameter representation of curve is change, देखो हमारा फॉर्म चेंज नहीं हो रहा, फॉर्म तो वही रह रहा है, चाहे हमारा पैरामीटर कर्व क्या हो जाता है चेंज हो रहा है, लेकिन हमारा फॉर्म चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। Thus the functional I depends on the type of curve not in parametric representation. हमारे पास कर्व कैसे देखा है उस पर डिपेंड करेगा, ना ना कि पैरामेट्रिक रिप्रेजेंटेशन पे, ठीक है। देखो इसको प्रूफ करने के लिए डिस्कस, तो हम क्या करेंगे, एक थ्योरम देखेंगे, ठीक है। तो थ्योरम देखते हैं हम, देखो ये थ्योरम है, देखो हम इस थ्योरम को प्रूव करेंगे। If the integrate of the functional, हम जब ये फंक्शनल देखा है I x t y t, t one से t two, phi t x t y y t x dot t y dot t does not contain t exceptly, ठीक है, मतलब does not contain t, t को कंटेन नहीं कर रहा exceptly and is homogeneous functional function of the first degree, हमारे पास फर्स्ट डिग्री का होमोजीनियस फंक्शन मिलेगा। मतलब हम जब एक्स डॉट टी टी को रिप्लेस कर देंगे एक कांस्टेंट के साथ सी एक्स डॉट टी, देखो in first degree in x dot and y dot लिखा है ना, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो एक्स डॉट टी है उसे कांस्टेंट से रिप्लेस करना पड़ेगा और y dot y dash t को भी सी एक्स वाई डॉट टी से रिप्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या आना चाहिए, के की पावर जो हमारे पास जो हमने कांस्टेंट लिया है जो बाहर जब आएगा सी की पावर वन आनी चाहिए, इसलिए first degree in x dot and y dot लिखा है, ठीक है। The functional I x t y t depends only on type of curve x equal to x t y equal to y t and not its parametric representation. जो हमारा जो हमारा ये कर्व है, जो हमारा ये चेंज है, जो हमने चेंज करा है, ये क्या कर्व पर डिपेंड होना चाहिए, पैरामेट्रिक रिप्रेजेंटेशन पर नहीं, ठीक है। तो देखो प्रूफ देखते हैं इसका। हमें क्या दे रखा है, ये दे रखा है एज्यूम आई एक्स टी, हमने इसको लिख लिया, और हमें क्या दे रखा है, ये क्या दे रखा है, होमोजीनियस दे रखा है। मतलब देखो जैसे एक्स हमें लिखा है ना यहाँ पर जो फाई एक्स वाई, देखो इन्होंने जो फंक्शन ले रखा है इसमें टी नहीं ले रखा, ठीक है। जो हमारा आ रहा था x t y t x dot t y dot t d t, तो एक्सेप्टली नॉट कंटेन, ये लिखा है ना does not contain t exceptly, ठीक है। वेयर देखो फाई एक्स वाई, हमें क्या लिखना है, फाई एक्स वाई हमें यहाँ पे इंटू कर देना क्योंकि first degree in k dot x dot and y dot में निकालना है, ठीक है। तो होमोजीनियस होगा तो phi x y k x dot k y dot, तो हमारे पास क्या आनी चाहिए, एक डिग्री आनी चाहिए, ठीक है। जब हम देखो phi equal to under root x square dot y square dot, ठीक है, माइनस हमने plus x y dot minus y x dot ले लिया, ठीक है। तो हमें इसको चेंज करना है, यहाँ पर क्या लिखना है, सी लिखना है, तो सी जो अंडर रूट के अंदर है, ठीक है, अंडर रूट के अंदर, तो यहाँ देखो सी से इंटू करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सी, यहाँ पर भी सी का स्क्वायर, ठीक है, तो क्या आएगा सी, यहाँ पर सी का स्क्वायर, यहाँ पर भी सी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो सी का स्क्वायर जब हम सी कॉमन निकालेंगे तो क्या आएगा सी, और यहाँ पर देखो यहाँ पर से भी क्या आएगा सी वाई डॉट माइनस, देखो यहाँ से भी सी कॉमन आएगा, यहाँ पर भी सी का इंटू होगा, यहाँ से भी, तो माइनस आ जाएगा, तो दोनों से क्या आ जाएगा सी बाहर आया और हमारे पास क्या मिला, ये मिला F phi x y x dot y dot के फॉर्म में मिला, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा, ये होमोजीनियस आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जब ये होमोजीनियस होगा तब क्या होगा, ये एप्लीकेबल होगा, ठीक है। Let us consider a new parameter, new parametric representation, ठीक है। हमें न्यू पैरामेट्रिक रिप्रेजेंटेशन देना है, ठीक है। एक ले लिया हमने टाउ, टाउ किसका फंक्शन है, फाई टी का फंक्शन ले लिया, जहाँ जब हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे टी के रिस्पेक्ट में, phi dot t is not equal to zero, ठीक है। ये क्या होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए।
ठीक है। और एक्स भी हमने एक्स, एक्स टाउ का फंक्शन नहीं लिया और वाई भी वाई टाउ का, ठीक है। इससे इक्वेशन ऊपर से यहाँ से ये फोर फाइव सिक्स, ठीक है, वन टू ऊपर जो हमने थ्योरम ऊपर जो हमने स्टेटमेंट पढ़ा था उसमें दिया होगा, ठीक है। अब देखो from four and six we get, four and six से हमें क्या मिलता है, फोर एंड सिक्स से तो हमने लिखा था एक्स टी की जगह पे हमें क्या लिखना है, एक्स टाउ, ठीक है। तो हमने रिप्लेस कर दिया टी वन से T two, phi X T Y T X dot T Y dot T D T equal to, हम देखो टाउ के फॉर्म में, टाउ के रिस्पेक्ट में हमने चेंज कर दिया, ठीक है। तो हमारे पास लिमिट भी क्या आएगी, टाउ में आएगी, tau one and tau two ले लिया हमने, ठीक है। तो हमारे पास देखो फाइव एक्स की जगह पे आएगा एक्स टाउ, वाई की जगह पे वाई टाउ, ठीक है। फिर देखो इसको टाउ के X dot T, X dot है, एक्स डॉट टी के है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो ये देखो ये क्या है, टाउ का फंक्शन है, X dot tau D tau, मतलब यहाँ पर जो एक्स है तो हमें इसको डी एक्स बटे डी टाउ करना है, ठीक है। हमें इसको टाउ के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो यहाँ पर देखो सॉरी ये एक्स हमें एक्स, एक्स हमें एक्स टाउ के फॉर्म में दे रखा है, ठीक है। वहाँ पर क्या था, यहाँ पर है एक्स डॉट टी के रिस्पेक्ट में है। अगर हम डी एक्स बटे डी टी करेंगे, ठीक है, डी एक्स बटे डी टी निकालना है हमें, तो ये क्या हो जाएगा, डेल एक्स बटे, ये पार्शियली डिफ्रेंशिएट होगा, डेल एक्स बटे डेल टाउ, ठीक है, डेल टाउ फिर हो जाएगा del tau upon del X, del T, sorry del tau upon del T, ना सॉरी डी टाउ बटे डी टी हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखो टाउ क्या है, टी का फंक्शन है यहाँ पर, देखो टाउ टी का फंक्शन ले रखा हमने, ठीक है। तो हमारे पास देखो, तो हमारे पास क्या है, देखो डी एक्स बटे डी टी की जगह पर क्या आएगा, डेल टाउ, जो हमारा डेल हमने लिखा था ना डेल, डेल एक्स बटे डेल पार्शियली डिफ्रेंशिएट, तो क्या आएगा, पार्शियली को हम जब पार्शियली करते हैं तो you x लिखते हैं, डेल you बटे डेल एक्स लिखा तो you x, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पर भी लिखा है, ठीक है, सेम यहाँ पर लिखा है, डेल टाउ, टाउ का फंक्शन हो गया। और जब हम इसको करेंगे डी टी बटे डेल डी टाउ बटे डी टी करेंगे तो टाउ उसका हो जाएगा फाइव टी, ठीक है, और ये डी टी हो जाएगा, ठीक है, फाइव टी क्या हो जाएगा, ये टी का फंक्शन है, तो यहाँ पर आएगा हमारा फाइव डिफ्रेंशिएशन, टोटल डिफ्रेंशिएशन होगा, ठीक है, ऑर्डिनरी डिफ्रेंशिएशन होगा, तो यहाँ पर आएगा फाइव टी, ये पहले पार्शियली और फिर ये ऑर्डिनरी, ठीक है। तो वैसे ही वाई का, वाई का भी होगा। यहाँ पर देखो ये डॉट नहीं आना चाहिए क्योंकि ये पार्सली है, तो डॉट का डॉट मतलब तो क्या है, पूरा पूरा, ठीक है, डॉट मतलब पूरा पूरा। तो यहाँ पर क्या है, पार्सली, यहाँ पर देखा हमने पार्सली, तो यहाँ पर देखो यहाँ पर डॉट नहीं आएगा, ठीक है, ये डॉट गलत दे रखा है इन्होंने। तो यहाँ पर देखो तो हमने यहाँ पर भी देखो वाई के रिस्पेक्ट में वाई भी क्या है, वाई टाउ, तो डी वाई बट्टे डी टी करना है, तो हमें क्या मिलेगा, डेल वाई बट्टे del T into D tau बट्टे डी टाउ बट्टे डी टी, ठीक है। तो हमारे पास देखो तब भी क्या है, देखो ठीक है, डी टाउ बट्टे ये टाउ का फंक्शन हो गया, इसलिए उन्होंने टाउ का फंक्शन लिख रखा है यहाँ पे, और D phi dot T, phi dot T, और यहाँ पर देखो डी टी है, तो डी टी देखो यहाँ पर, यहाँ पर से निकालेंगे del tau equal to phi dot T और ये डी टी, ठीक है। या तो अगर हम यहाँ पर डी टाउ बटे डी टी करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ये आएगा सिर्फ, हमारे पास क्या आएगा सिर्फ डी टाउ बटे डी टी करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, डी टाउ बटे डी टी करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, फाइव डॉट टी आ जाएगा। यहाँ पर से डी टी की वैल्यू निकालनी है तो हमारे पास क्या आएगा, यहाँ से डी टी की वैल्यू निकालेंगे, डी टी क्या हो जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास, ये फाइव डॉट टी यहाँ पर आ जाएगा और डी टी यहाँ पर, ये आ जाएगा डी टी की वैल्यू ये, ठीक है। तो इन्होंने वही लिखा है doubt D tau upon phi dot T, ठीक है, फाइव डॉट टी हमारा ये इन्होंने ऐसी फॉर्म में लिखा है, ठीक है। अब देखो यहाँ से देखो, सिंस फाई is homogeneous, हमें भी क्या मिला, since phi is homogeneous function of first degree in first degree in किसके फॉर्म में है, यहाँ पर x dot and y dot की में we get, तो हमें क्या मिलेगा, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या मिलेगा, ये कांस्टेंट मिलेगा हमें, ये देखो ये कांस्टेंट मिलेगा, ठीक है। तो हमारे पास देखो फाई, देखो जो हमारे ये क्या है, ये कांस्टेंट है, ठीक है। तो हमारे देखो ये कांस्टेंट आ गया क्योंकि ये टी का फंक्शन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर से इंटीग्रेट होने के बाद ये क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो phi x y x x tau phi dot y tau phi dot, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखो होमोजीनियस है तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, ठीक है। मतलब ये क्या हो जाएगा, देखो फाई डॉट इंटू फाई किसका फंक्शन का, x y y tau y tau और एक्स टाउ और वाई टाउ का, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने ये लिखा है, यहाँ पर अगर हम इसे थोड़ा सा पतला कर दिए, ठीक है, यहाँ पर देखो ये इन्होंने ये ब्रैकेट लगाना भूल गए, ठीक है, यहाँ पर ये क्या है, ये कांस्टेंट है, ठीक है। अब देखो, और using using the our our fact our fact our fact sorry जो ऊपर हमने देखा था सेवन रिड्यूस टू सेवन किसमें रिड्यूस जाएगा, देखो सेवन जो हमने ये सेवन ले रखा है रिड्यूस टू, देखो यहाँ पर से हो जाएगा, देखो ये कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा तो हमारे पास क्या मिल जाएगा, इसकी जगह पर हम पूरा ये लिख सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ से ये बाहर आया तो इससे अगर हम देखो डी टाउ बट्टे डी फाइव टी करा हमने तो इससे ये कट गया, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ क्या रहा, ये रहा, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ क्या रहा, इससे ये कैंसिल हो गया तो हमारे पास सिर्फ ये रहा, ठीक है। तो इन्होंने वही लिखा है रिड्यूस टू सेवन किसमें रिड्यूस जाएगा, ये टी वन से टी टू इसमें रिड्यूस हो गया, देखो इसमें रिड्यूस हो गया नहीं इसमें, तो ठीक है। तो वही बोला कि पैरामीटर देखो दोनों क्या है, जो हमने चेंज करा था दोनों क्या है सेम आ गया, showing that the integrate has not change with the change in parametric representation. जो हमारा इंटीग्रेट था वो क्या हुआ, चेंज नहीं हुआ, ठीक है। पैरामीटर पैरामीटर हमने चेंज करा लेकिन जो हमारा इंटीग्रेट था वो चेंज नहीं हुआ, सेम आया, ठीक है। तो हमारे देखो, तो हमने देखो तो ये क्या हो गया हमारा, ये यहाँ से हमारा प्रूव्ड हो गया, हैंस प्रूव्ड, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये एग्जाम्पल दे रखा है, the arc length T one से T two x dot square plus y dot square की power one by two d t and the area bounded by a certain curve. एक कर्व दे रखा है, इससे हमारा एरिया क्या है, बाउंडेड है, आर द सच एग्जाम्पल्स, ठीक है। देखो ये हमारा फंक्शनल दे रखा है आर्क लेंथ और ये हमारा बाउंडेड एरिया दे रखा है, ठीक है। Are the example of such functional, ठीक है। तो हम इस इससे हम ऐसे फंक्शनल को हम आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये क्या बन गया, जैसे हमने functional depend on higher derivative जो पढ़ा था, several dependent variable functional for several dependent variable पढ़ा था ना, जैसे इसे दो का फंक्शन है सेम उसी फॉर्म में बन गया है, ठीक है, उसी फॉर्म में बन गया। लेकिन यहाँ क्या आएगा, यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, Radius of curvature, ठीक है। जो कर्व कर्व का कर्वेचर बनता है हमारे पास, उसका हम रेडियस निकाल सकते हैं, Radius of curvature, ठीक है। Radius of curvature यहाँ से हमारे क्या निकलेगा, Radius of curvature. अब देखना उसके लिए क्या होगा, वो एग्जाम में आता है तुम्हारा Radius of curvature निकालने को, ठीक है। Radius of curvature निकालने को तुम्हारा एग्जाम में आता है। देखो in order to find the extremums of the functional of this kind I x t y t T one से T two phi x x dot y dot d t, ठीक है, इस फॉर्म में हो गया। Where phi is a homogeneous function, यहाँ क्या है, यहाँ कंडीशन है होमोजीनियस फंक्शन की, ठीक है। Phi is a homogeneous function of first kind.
First kind first degree sorry of first degree x dot and y dot के इसमें ये क्या होगा, होमोजीनियस फंक्शन किसके रिस्पेक्ट में होगा, first degree x dot and y dot. वहाँ क्या था, सेवरल डिपेंडेंट में ऐसा कुछ नहीं था, वहाँ होमोजीनियस का होना जरूरी नहीं था। यहाँ क्या है, where phi is homogeneous function, ठीक है, यहाँ होमोजीनियस क्या होगा, फाई होमोजीनियस फंक्शन होगा। And also for functionals, and also for functional with an arbitrary function phi t, also for किसके लिए फंक्शनल, आर्बिट्री फंक्शनल, जो अगर ये इस फॉर्म में दे रखा है x t x y x dot y dot, we have to, ये, ये क्या बना हमारा, किस फॉर्म में बना हमारा है, देखो सेवरल डिपेंडेंट अगर इसमें भी दे रखा है तो हमारा देखो, तो सेवरल में दे रखा है तो हमारे देखो ये यूलर्स इक्वेशन लग जाएगी इसमें, दो जो सेवरल में दे रखा था मैं, तो ठीक है फाई एक्स मतलब डेल फाई बटे डेल एक्स, पहले क्या है एक्स का फंक्शन है, एक्स और वाई का फंक्शन है, टी के रिस्पेक्ट में है, डेल फाई मतलब माइनस डी बटे डी टी, डेल फाई बटे डेल एक्स डॉट लिख दो, ठीक है, del x dot equal to equal to zero, ठीक है। वैसे यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स जगह पे वाई आ जाएगा, ठीक है। तो इन्होंने ये लिखा है, ये देखो यहाँ पे ये और ये यूलर्स इक्वेशन लगा दी, ठीक है, इक्वेशन एट हो गई, ठीक है। देखो हमारे पास not, however in this case under consideration equation eight are not independent, ठीक है। ये क्या हो गया, इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट है, ठीक है। ये क्या हो गया, किस पे डिपेंड है, टी पे डिपेंड है। Since they must be satisfy the certain solution, और ये जो हमारा एक्स और वाई निकलेगा, जो हमने कर्व ले रखे हैं, ठीक है, उनको भी क्या करेंगे, ये सेटिस्फाई करेंगे। And also by an any other pairs of functions with a different parameter representation of same curve, in this case Euler's equation being independent, ठीक है। देखो हमारा पैरामीटर फॉर्म औरों को भी सेटिस्फाई करेगा, इस इस केस में, इस केस में यूलर्स इक्वेशन क्या होगा, इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है। यूलर्स इक्वेशन हाँ दोनों के लिए क्या लगेगा, अलग अलग लगेगा, ठीक है। देखो यहाँ के लिए एक्स, पहले इसमें एक्स का, फिर ये क्या हो जाएगा, वाई के लिए हो जाएगा, ठीक है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है। तो देखो अब देखो यहाँ से देखो, हम मैंने बोला था radius of curvature, radius of curvature कैसे निकालेंगे इसमें, remark the Weierstrass, Weierstrassian form of Euler equation eight is given by Weierstrass, ठीक है। देखो हमें क्या निकालना है, अगर Radius of curvature निकालना है तो वन अपॉन पी, पी क्या है, पी हमारा Radius of curvature है यहाँ पे, तो वन अपॉन पी के फॉर्म में दे रखा है, जैसे वन अपॉन आर निकाल देते, वन अपॉन आर उसमें रियल एनालिसिस, रियल एनालिसिस या कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में हम Radius of curvature किसके लिए, सीक्वेंस के लिए निकालते थे। यहाँ अगर कर्व, कर्वेचर के लिए निकालना है, Radius of curvature निकालना है, ठीक है, तो देखो वन अपॉन पी, तो वन अपॉन पी क्या हो जाएगा, वन अपॉन पी देखा है मैं, पहले क्या करना है, फाइव को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, फिर वाई डॉट के, ठीक है, फिर क्या करना है वाई डॉट, ठीक है, और फिर माइनस फाइव वाई के रिस्पेक्ट में पहले क्या करना है एक्स के, फिर क्या करना है फाइव एक्स वाई डॉट, ठीक है, माइनस करना है फिर पहले फाइव वाई, फिर उसको किससे डिफ्रेंशिएट करना है एक्स डॉट से, ठीक है, जैसे हम फाइव एक्स वाई करते थे, ठीक है, टू वेरिएबल फंक्शन के लिए जब आता था, ठीक है, तो उसके लिए करना है, ठीक है, सेम। तो हमारे पास क्या आएगा one upon P equal to phi x y dot minus phi y x dot upon phi one, phi one क्या है इंटू में है, ठीक है, ये इंटू में है, फाइव वन क्या है हमारे पास इंटू में है, phi one into x dot square plus y dot square की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, ये ध्यान रखना, x dot square plus y dot square की power three by two phi one, ठीक है। वेयर अभी अभी देखेंगे फाइव वन की वैल्यू क्या है, where P E P is radius of curvature of the extremal, जो हमारे पास वाई जो वाई निकलेगा उसका क्या होगा, पी क्या होगा, रेड ये रो सॉरी रो है, ठीक है, rho is radius of curvature of the extremal and phi one is a common value of the ratios, ठीक है, common value of the ratios, ratios कौन सा, फाइव को जब हम फाइव को phi one equal to phi को जब हम डबल डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे एक्स डॉट के रिस्पेक्ट में और उसको डिवाइड कर देंगे, फाइव वन है हमारा phi x dot x dot upon y dot square, ठीक है, मतलब हम फाइव को डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे एक्स डॉट एक्स डॉट के रिस्पेक्ट में और उसको डिवाइड कर देंगे वाई डॉट के स्क्वायर, वाई डॉट का स्क्वायर से, ठीक है। वैसे अगर हम अपोजिट एक्स डॉट से कर रहे हैं तो वाई डॉट का स्क्वायर हमें इस अपॉन डिवाइड करना पड़ेगा। अगर हम y y double y dot के डिफ्रेंशिएशन करें डबल डिफ्रेंशिएशन, तो यहाँ पर क्या आएगा एक्स डॉट का स्क्वायर। अगर हम देखो यहाँ पर हम फाइव एक्स डॉट और वाई डॉट करें तो नीचे भी एक्स डॉट और वाई डॉट ही आएगा, ठीक है, तो ये देखो, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या आएगा निगेटिव साइन आएगा, ठीक है, ये क्या है दोनों, ये दोनों क्या है पॉजिटिव और यहाँ पर क्या है माइनस का है, ठीक है, यहाँ पर क्या है ये माइनस का है, ये दोनों क्या है पॉजिटिव, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये x dot y dot upon y y dot square equal to phi y double differentiation of y dot upon x dot square equal to minus x y dot phi dot upon x dot x dot y dot, ठीक है। तो हमारे फाइव वन है, फाइव वन क्या है यहाँ पर इंटू है, ये क्या है Radius of curvature, ये निकालने को आया था कि Radius of curvature निकालो, ठीक है, इसको या तो यहाँ तो यहाँ से यहाँ से पूरा निकालो एक्स और वाई के फॉर्म में, फिर इसको एक इक्वेशन फॉर्म में बनाओ, मतलब अगर कोई भी इक्वेशन है इलिप्स सर्कल फॉर्म में बन गई, ठीक है, मतलब एक्स एक्स के square plus y Y y h square equal to कुछ आ गया one upon two a square. तो हमारे पास टू ए स्क्वायर क्या हो गया, टू ए स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारा radius of one one upon rho, हम वन अपॉन रो क्या हो जाएगा, one upon two a square हो जाएगा, ठीक है। ये इक्वल टू आ जाएगा, Radius of curvature का मतलब यही है, टू ए स्क्वायर आ जाएगा, मतलब रो हमारे पास क्या आएगा टू ए स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा हमारा Radius of curvature, ठीक है। ये ध्यान रखना, अगर तुम ये वन अपॉन रो निकालना है, पहले पहले क्या निकालना है, वन अपॉन रो निकालना है, फिर जो वन अपॉन रो अगर हमारे पास one upon two a square आ गया तो हमारे पास Radius of curvature रो मतलब इसको रेसिप्रोकल कर देना है, तो ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर, ठीक है, टू ए स्क्वायर ये हो जाएगा हमारा Radius of curvature, ठीक है। अब देखो देखो क्वेश्चन देखो इस पर, देखो क्वेश्चन दोनों तरीके से, पहले तो हम Radius of curvature निकाल लेते हैं, ठीक है, एक तरीके से मतलब find the extremal for the functional, extremal निकालना है, find the extremal for the functional I x t y t t one से टी टू। अगर यहाँ पर देखो सिर्फ Radius of curvature यहाँ पर एक्सट्रीमल निकालने के भी आ रहा है, हम Radius of curvature से देखते हैं, ठीक है, हम पहले Radius of curvature निकालते हैं। देखो I x t comma y t, t one से टी टू दे रखा है, x dot square plus y dot square की power one by two plus a square x y dot minus y x dot d t, ठीक है। टी के रिस्पेक्ट में इसको difference, a is a constant, ठीक है, ए भी एक कांस्टेंट, ठीक है, कोई भी कांस्टेंट है। कंपेयर विद द, हम इसको किससे कंपेयर करेंगे, देखो I x t phi x y comma x dot y dot, देखिए इसमें टी का फंक्शन नहीं है, तो इसमें क्या है, एक्स है, वाई है, एक्स एक्स डॉट है, y dot d t. We get, हमें क्या मिलेगा, देखो हमें फाइव एक्स, ये हमारे पास फाइव एक्स क्या आया, फाइव एक्स ये आ गया, ठीक है, क्लियरली ये देखो होमोजीनियस है, देखो यहाँ पे सी के अगर हम phi x y c x t x dot और वाई सी वाई डॉट, मतलब यहाँ पर first first degree homogeneous of first degree with in x dot and y dot, ठीक है, मतलब सी एक्स डॉट और सी वाई डॉट, ठीक है। तो हम क्या करना है, देखो यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखो सी स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा सी स्क्वायर, यहाँ पर x dot square plus y dot square, ठीक है, कि power one by two under root है, प्लस ए स्क्वायर, यहाँ पर हो जाएगा x c y dot minus minus y c x dot हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखो दोनों से सी कॉमन आया और अंडर रूट से एक ये कट गया, सी कट गया, ठीक है, मतलब सी अंडर रूट के बाहर आ जाएगा तो सी हो जाएगा c equal to under root x x dot square plus y dot square plus यहाँ से सी कॉमन आया, बाकी का ये सेम रहा, a square बाकी का सेम रहा ए स्क्वायर, देखो सी कॉमन आया तो ये रहा A square x y dot minus y x dot रहा, ठीक है। तो सी दोनों से कॉमन आ गया, सी इंटू हो गया, दोनों से कॉमन आ गया, तो सी और हमारे पास क्या निकला, फाइव जो हमने ये लिया था, phi x y x dot और वाई डॉट फॉर्म में आ गया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा होमोजीनियस है और इसकी डिग्री क्या आ रही है, वन आ रही है, ठीक है। सी की पावर क्या आ रही है, वन। तो हमारे पास क्या आएगा clearly phi x y x dot y dot is a homogeneous function of first degree in x dot and y dot. The Weierstrass for Euler's equation is given by, जो हमारे पास नाइन इक्वेशन दे रखी थी, देखो नाइन्थ इक्वेशन, ये जो नाइन्थ इक्वेशन थी इसमें दे रखा हमें वेस्ट्रास फाइव कैसे निकालना है, one upon radius of curvature, ठीक है। Radius of curvature निकालेंगे वेयर फाइव वन, हम फाइव वन देखते हैं, फाइव वन, फाइव वन के लिए पहले क्या निकालना है, फाइव एक्स, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करना है फाइव एक्स वाई डैश से, ठीक है। अब देखो फाइव एक्स निकाला तो ए स्क्वायर, देखो हमारे फाइव एक्स दे रखा है, फाइव एक्स निकाला, यहाँ पर है एक्स, ये तो पूरा जीरो हो जाएगा क्योंकि पार्सली डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है, पार्सली है तो यहाँ पर क्या आएगा देखो एक्स के रिस्पेक्ट में ए स्क्वायर वाई डॉट आएगा, तो phi x y dot y dash के हो जाएगा ए स्क्वायर हो जाएगा, मतलब फिर इसको क्या करना है वाई डैश के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, तो हमारे पास क्या आएगा ए स्क्वायर आएगा। फिर हम क्या निकालेंगे फाइव वाई, तो हमारे पास आएगा minus a square x dot, तो हमारे पास क्या आएगा देखो, फिर क्या करना है इसको एक्स डैश के रिस्पेक्ट में क्या करना है, एक्स डॉट के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, तो हमारे पास क्या आएगा माइनस ए स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो हमारे पास देखो अब फाइव डॉट हम क्या करेंगे, फाइव डॉट निकालेंगे, फाइव डॉट निकालेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई टू इंटू जी, हम क्या करेंगे देखो इसको निकालना है, फाइव डॉट निकालना है, तो क्या हो जाएगा हमारे पास देखो फाइव एक्स डॉट निकालना है तो इसको करना है तो हो जाएगा one by two under root x dot square plus y dot square, फिर एक्स के रिस्पेक्ट में mine two x dot two x dot, क्योंकि फिर इसको करना है, फिर इसको डबल, फिर इसका डिफ्रेंशिएशन होगा, ठीक है, तो टू से टू कैंसिल, तो हमारे पास क्या आएगा देखो, और माइनस यहाँ पर अभी, अभी तो ये पार्ट हो रखा है, फिर क्या आएगा माइनस एक्स डॉट के रिस्पेक्ट में माइनस वाई ए स्क्वायर आएगा, ठीक है, माइनस वाई ए स्क्वायर आया, तो हमारे पास देखो यहाँ पर क्या दे रखा है इन्होंने, एक्स डॉट आएगा हमारे पास, फिर जब हम इसको काट फीट लेंगे तो आएगा एक्स डॉट वन अपॉन में था ना, वन अपॉन में था ये अंडर रूट, तो आएगा minus one by two x dot into x dot square plus y dot square की power minus one by two minus a square y square. फिर इसको अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, तो क्या आ जाएगा फर्स्ट फंक्शन, ये सेकंड फंक्शन ले लो, फाइव डिफ्रेंशिएशन ऑफ यू भी क्या होता था, u d u into v plus u d v होता था, ठीक है। फर्स्ट फंक्शन, इसको सेकंड फंक्शन ले लो, तो differentiation of first function into v plus sorry differentiation of first function into second function plus first function into differentiation of second function, ठीक है।
अब देखो जब हम इसको डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे, एक्स डॉट एक्स डॉट है हमारे पास, x dot sorry phi x dot है हमारे पास, x dot upon under root x dot square plus y dot square minus a square y है, ठीक है। तो ये हमारा you upon we के फॉर्म में बन गया, ठीक है, you upon we के फॉर्म में बना। तो हम क्या करेंगे देखो, तो ये क्या जाएगा, तो हमारे पास क्या होता है, डिफ्रेंशिएशन we into मतलब v into differentiation of u minus v into differentiation of u minus u differentiation of v upon v square, ठीक है। तो हम ये लगाएंगे, इसका डिफ्रेंशिएशन डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो फाइव डबल डॉट आएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा देखो, वन अपॉन, जब इसको दोबारा डिफ्रेंशिएशन करेंगे, देखो हम क्या करते हैं, फाइव एक्स निकालना है, तो you upon we के फॉर्म में था, वी क्या था हमारे पास, x x dot square plus y dot square mine, तो इंटू करेंगे एक्स डॉट तो हो जाएगा वन, ठीक है, तो minus x dot upon two under root, फिर इसका करेंगे ना वी का, तो ये आ जाएगा सेम, तो ये जो हमने पहले निकाला था, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा, x dot x dot upon x dot square plus y dot square आएगा, ठीक है। और जो हम वी का स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सिर्फ x dot square plus y dot square आएगा, ठीक है। अब देखो जब इसको इधर मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, एक्स इसके साथ, तो x dot square plus y dot square minus x dot square upon इसकी पावर क्या हो जाएगी, थ्री बाई टू, ठीक है, क्योंकि one plus one plus one by two क्या आएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा। तो देखो एक्स, एक्स डॉट स्क्वायर से एक्स डॉट स्क्वायर कर दिया तो वाई डॉट स्क्वायर आएगा सिर्फ हमारे पास, ठीक है। तो हमारे पास देखो आएगा y dot square upon x dot square plus y dot square की पावर थ्री बाई टू आया, और ये वाला पार्ट तो जीरो हो जाएगा क्योंकि इसमें एक्स डॉट तो है नहीं, पार्शियल डिफ्रेंशिएट करने पर ये कांस्टेंट होगा, ठीक है, तो ये पार्ट जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास क्या आएगा, y dot square upon x dot square plus y dot square की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, ये हो गया। अब देखो तो हमें फाइव वन निकालना है, ठीक है, फाइव वन निकालना है, तो फाइव वन है phi x dot y dot upon y dash square, सिर्फ यही लिखना है, ठीक है। तो हमने क्या लिखा है, तो हमारे पास क्या आएगा, वन अपॉन, देखो वाई डॉट स्क्वायर से वाई डॉट स्क्वायर कट गया, तो हमारे पास आएगा one divide by x dot square plus y dot square की पावर थ्री बाई टू। तो वन अपॉन रो जो हमने फॉर्मूला लिखा था, वन अपॉन रो क्या था हमारे पास, देखो Phi x y dot minus y x dot upon phi one into x x phi one into x dot square plus y dot square की पावर थ्री बाई टू। तो हम यहाँ पर इसकी वैल्यू रख देते हैं। एक ये आ रहा था एक्स स्क्वायर, ये आ रहा था माइनस माइनस ए स्क्वायर और यहाँ पर आ रहा था one by x under root x dot square plus y dot square की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। और इंटू सेम इससे, तो ये सेम है तो इससे ये कट जाएगा, अपॉन में ये आएगा और टू ए स्क्वायर आएगा, वन अपॉन रो क्या आएगा, टू ए स्क्वायर आ गया, ठीक है। वन अपॉन रो क्या आ गया हमारा, टू ए स्क्वायर आ गया। अब देखो देखो वन अपॉन रो क्या आएगा, टू ए स्क्वायर आएगा, one upon rho two a square हो गया, ठीक है। तो रो क्या हो जाएगा, one upon two a square, ठीक है। Radius of curvature क्या होगा हमारे पास, one upon two a square हमारा Radius of curvature, ठीक है। अगर ये ऑप्शन में आ गया, ठीक है, माना ये ऑप्शन में आ गया, तो इसमें इसको इसको ही मत लिख देना, कभी कभी हम यही लिख देते हैं वन अपॉन रो, तो टू ए स्क्वायर दे रखा है तो हमने इस पर टिक कर दिया, तो हमारा क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, पूरा करने के बाद भी ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, वन अपॉन रो है, वन अपॉन रो है, ठीक है, रो नहीं है। Radius of curvature क्या होता है हमारे पास, रो होता है, वन अपॉन रो नहीं, ठीक है। तो रो क्या हो जाएगा, one upon two a square इसका आंसर हो जाएगा। Showing that P is constant and hence the extremals are circle, ठीक है। पी क्या आ रहा है हमारे पास, कांस्टेंट आ रहा है, तो एक्सट्रीमल आएगा हमारे पास, क्या आएगा, सर्कल आएगा, ठीक है। देखो इसका अल्टरनेट मेथड देखो, देखो अल्टरनेट सॉल्यूशन है, compare the given functional with T one T two phi T x y x dot y dot d t we get, हमें क्या मिलेगा देखो, तो हमारे पास फाइव ये आ गया था, ठीक है। देखो हमारे पास फाइव फाइव तो ये आ गया था, ठीक है, phi T x y x dot y dot हमारे पास फाइव हमारे पास ये मिल गया था। तो हम क्या देखो यूलर्स इक्वेशन लगाएंगे, ठीक है, पर ये parametric form में, ठीक है, फाइव डेल फाइव बटे डेल एक्स माइनस डी बटे डी टी डेल फाइव बटे del x dot equal to zero, और वैसे डेल फाइव बटे डेल वाई माइनस डी बटे डी टी डेल फाइव बटे del y dot equal to zero, ठीक है। अब देखो del phi upon del x क्या हो जाएगा, equal to a square y dot square निकला था हमारे पास, ये del phi del x dot, ठीक है, और यहाँ से डेल फाइव बटे डेल एक्स डॉट ये निकला था, ठीक है, सबने पहले निकाल दिया था, ठीक है। अब देखो इसको क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, देखो first function one upon u t के रिस्पेक्ट में इसको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, तो हमारे पास क्या आएगा, x double dot x dot square plus y dot square की power minus one by two minus x dot x dot square plus y dot की डॉट स्क्वायर की power minus three by two into x dot x dot x double dot plus y dot y double dash देखो जब हम इसको डिफ्रेंशिएशन करेंगे, डबल डिफ्रेंशिएशन फाइव, इसको डबल डिफ्रेंशिएशन नहीं, फाइव डॉट सॉरी इसको टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना है, इसको फर्स्ट फंक्शन ले लो, इसको सेकंड फंक्शन ले लो, ठीक है। मतलब फर्स्ट डिफ्रेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन ये क्या होगा, एक्स डबल डैश, ठीक है, और सेकंड फंक्शन वैसे इंटू होगा x square x dot square plus y dot square की पावर वन बाई टू ऐसी रहा, माइनस वन बाई टू है, ठीक है, माइनस वन बाई टू है। फिर क्या होगा, ये क्या हो जाएगा प्लस, ये प्लस क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन ऐसी रहेगा, ठीक है। फिर क्या होगा सेकंड फंक्शन, ठीक है, डिफ्रेंशिएशन ऑफ डी बटे डी एक्स ऑफ एक्स की पावर एन क्या होता है, एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन होता है, ठीक है, ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी सेम यही लगेगा, एक्स डॉट ऐसी रहा, सॉरी ये क्या रहा, एक्स डॉट ऐसी रहा, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा हमारे पास, इसका डिफ्रेंशिएशन करना है तो जाएगा into n minus one by two into x dot square plus y dot square की power minus one by two plus one, ठीक है, प्लस क्या हो जाएगा ना, sorry minus one, n minus one हो जाता है ना, एक्स की power n into n minus one, तो minus one by two minus one, ठीक है, ये क्या हो जाएगा माइनस वन बाई टू है और माइनस वन, ठीक है, पावर में भी एक माइनस और, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, इसको जब हम ऐड करेंगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, मतलब minus one by two minus one क्या हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। तो पावर क्या हो जाएगी हमारे पास, इसकी पावर एक्स डॉट स्क्वायर की पावर माइनस थ्री बाई टू। फिर आ, अंदर क्या होगा, फिर इसका भी डिफ्रेंशिएशन होगा टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है, टी के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन होगा। फिर इंटू क्या आएगा यहाँ पर, इंटू यहाँ पर हमने इंटू करा इसका, तो टू हो जाएगा टू एक्स डॉट, फिर एक्स का डबल डिफ्रेंशिएशन, फिर क्या हो जाएगा प्लस, ये वैसे ही इस, इसका स्क्वायर है, वाई डॉट स्क्वायर है, तो टू वाई डॉट वाई, इसका फिर टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारे पास देखो, तभी हमें क्या देखा है, देखो तो हमारे पास क्या आया, देखो फाइव, यहाँ पर क्या आएगा x double dot x dot square plus y dot square की power minus one by two minus first function x dot, क्योंकि माइनस, ये देखो माइनस वन बाई टू, देखो जब हमारे यहाँ पर क्या आ रहा है टू टू आ रहा है, यहाँ से minus one by two common आ रहा है, ठीक है, इसलिए टू से टू कैंसिल कर दिया इन्होंने, ठीक है, इन्होंने सीधे लिख दिया, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ रहा था minus one by two into आ रहा था, ठीक है, और यहाँ पर से इन दोनों के साथ क्या आ रहा था टू इंटू हो रहा था, two x dot x double dot plus two y dot y double dot हो रहा था, ठीक है, टू दोनों से कॉमन आ जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा और माइनस साइन यहाँ पर आ गया, ठीक है, ये हमारा माइनस साइन लिख दिया इन्होंने, ठीक है, और माइनस इसका करेंगे, ए स्क्वायर तो कांस्टेंट है, तो यहाँ पर टी के रिस्पेक्ट डिफरेंशिएशन है, तो ये क्या हो जाएगा एक वाई का वाई डॉट हो जाएगा, ठीक है, मतलब डी वाई बटे डी टी। तो इन्होंने यहाँ पर देखो वेयर, इन्होंने लिखा भी है वेयर एक्स डबल डॉट क्या हो जाएगा डी स्क्वायर बटे डी एक्स बटे d t square and y double dot डी स्क्वायर बटे d y upon d t का square using four and five, sorry using four and five reduce to, ये जो हमने four x dot और वाई डॉट, तो हमारा जो टू है इसको ये किसमें रिड्यूस जाएगा, मतलब इनकी वैल्यू क्या रख देनी है, इसमें रख देनी है। तो हमारे पास क्या आएगा, देखो यहाँ से क्या है हमारे पास, देखो ये माइनस, देखो यहाँ से क्या जाएगा two a square y dot minus a dash square a dot square plus y dot square की power minus three by two into, देखो यहाँ से इसकी वैल्यू रखी तो यहाँ पर आएगा x dot x dot square plus y dot square की power minus one by two minus a square y और माइनस यहाँ पर माइनस साइन है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे माइनस सीधा लिख देते हैं x double dot x dot square plus y dot square की पावर माइनस वन बाई टू, ठीक है, यहाँ पर ही लगा दिया, ठीक है, तो हमने यहाँ पर माइनस साइन लगा दिया तो माइनस ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस ये भी प्लस हो गया, ठीक है। अब देखो तो ये माइनस थ्री बाई टू, तो हम क्या लेंगे, एलसीएम ले लेंगे, ठीक है, यहाँ पर क्या है एक्स डॉट है, ठीक है, तो हम देखो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, जब हम एलसीएम ले लेंगे सब, तो हमारे पास क्या आएगा माइनस, ठीक हो जाएगा two a square y dot minus x dot square plus y dot square की power minus three by two x double dot x dot square plus y dot square minus x dot square x double dot minus x dot y dot y double y double dot equal to zero, ठीक है, इसको सिंप्लीफिकेशन करना, ठीक है। तो हमारे पास देखो फिर क्या आएगा, देखो जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे फिर हमारे पास क्या आएगा, देखो ये सारा एक साइड को चले गया, ठीक है, तो हमारे पास क्या आएगा two a square two two a square x dot square plus y dot square minus three by two, ये माइनस साइन पूरा इस साइड को चले गया, ठीक है, ये तो हमारे पास क्या आएगा x dot x double dot minus x dot square y double dot, ठीक है। देखो ये कैसा है, देखो यहाँ पर सॉरी यहाँ पर इन्होंने ये ब्रैकेट नहीं लगा रखा है, यहाँ पर क्या है ये इसके साथ मल्टीप्लाई है सिर्फ, देखो एक्स डबल डॉट क्या है यहाँ इसके साथ मल्टीप्लाई है ना, तो जब हम एलसीएम लेंगे तो हमारे पास सिर्फ इसके पास ये एक्स डबल डॉट, जब हम इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे फिर x double dot x dot square, यहाँ पर ये माइनस की वजह से ये वाला ये वाला कैंसिल हो गया और यहाँ से वाई डॉट एक कॉमन ले लिया, ठीक है, वाई डैश कॉमन लिया तो वाई डैश माइनस यहाँ पर क्या आएगा देखो एक्स डैश और ये वाई डैश और एक्स डबल डैश इसके साथ है, minus x dash y double double dot इसके साथ है, ठीक है। तो हमारे पास देखो वाई डॉट, तो हमारे पास इससे ये वाई डॉट से ये वाई डॉट कैंसिल हो गया, ठीक है, तो हमारे पास सिर्फ इतना रहा, ठीक है। ये माइनस साइन यहाँ, ये एक ब्रैकेट यहाँ पर इन्होंने ब्रैकेट नहीं लगाया, इसकी वजह से कंफ्यूजन होगा, यहाँ पर क्या है, इसके साथ एक ब्रैकेट आएगा, ठीक है। तो एक्स डबल डॉट जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर वाई डॉट एक कॉमन आ जाएगा, ये देखो ये इससे ये कैंसिल हो गया, और यहाँ पर एक्स डॉट इसके साथ इंटू है एक्स डबल डॉट, और वाई डॉट एक कॉमन आया तो वाई डॉट इससे एक वाई डॉट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा, x dot square plus y dot square की power minus three by two y dot x double dot minus x dot y double dot. और जब इसको और सिंप्लीफाई करेंगे, इसको अपॉन में ले गए, ठीक है। देखो ये माइनस का साइन है, देखो ये अपॉन में आएगा, ठीक है। ये अपॉन में है, कहने का मतलब ये क्या है, ये क्या हमारे पास, हमारे पास वैसे ऐसे है, हमारे पास y x double dot y dot x double dot minus x dot y double dot upon x x dot square plus y dot की स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू है, ठीक है। ऊपर माइनस साइन जाके माइनस हो जाता है, ठीक है। जब इसको ये to A square equal to ये है, जब इसको अपो रेसिप्रोकल करेंगे, अपॉन में करेंगे टू ए स्क्वायर, ठीक है, हो जाएगा, ये ऊपर चल जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इन्होंने यही लिखा, देखो x dot square x dot square plus y dot square की power three by two by divide by y dot x double dot minus x dot y double dot equal to one by two a square equal to six, ठीक है। अब बोलोगे कि यहाँ पर जो फ्री फ्रॉम टी है तो हमने वो वाला फॉर्मूला क्यों नहीं निकाला, f into minus y y dot del f बट्टे del y dash equal to zero, ठीक है। हमें क्या दे रखा parametric form के लिए सिर्फ यही दे रखा है, ठीक है। उन्होंने मेंशन भी करा था, ठीक है। जो होमोजीनियस यूलर इक्वेशन है parametric form में हमें यही लगाना पड़ेगा, क्योंकि तब हमारे पास क्या मिलेगा, Radius of curvature मिलेगा, ठीक है। उससे करोगे तो हमारे पास क्या आएगा, एक कांस्टेंट फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। जो हमारे पास ये क्या आ जाएगा, is equal to A square, मतलब एक कांस्टेंट आ जाएगा, ए प्लस बी के फॉर्म में आएगा, ठीक है। लेकिन हमें क्या चाहिए, Radius of curvature चाहिए, ठीक है। हमें सॉल्यूशन के बाद क्या चाहिए, Radius of curvature चाहिए, ठीक है। तो हम ये फॉर्म ये सिर्फ ये लगाएंगे, ठीक है। इसी से हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे पास देखो टू ए स्क्वायर, ये इक्वेशन सिक्स, इसको नोट कर लो। अब देखो जो हमने एक्स के लिए करा था, एक्स डॉट के लिए हम क्या करेंगे, सेम वाई डॉट के लिए करेंगे, तो del phi del phi upon del y dot equal to minus a square x dot आ जाएगा, वाई करना है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये वाई है, डेल फाई बट्टे डेल वाई करेंगे तो minus a square y dot, यहाँ पर देखो फाई के इधर खत्म है ये, तो यहाँ पे वाई के रिस्पेक्ट में है तो minus a square x dot आ जाएगा, और यहाँ पर डेल फाई बट्टे डेल वाई डबल डैश करेंगे तो हमारे पास सेम, तो ये आ जाएगा y dot into x dot square plus y dot square की पावर वन माइनस, यहाँ पर क्या आएगा माइनस वन बाई टू आएगा, ठीक है। यहाँ पर भी क्या आएगा माइनस का आएगा, ठीक है, ये माइनस का आएगा, देखो करके देख लेना, क्योंकि यहाँ पर एक्स का है सेम अपॉन में जाएगा तो minus one by two plus a square, यहाँ ए स्क्वायर एक्स आ जाएगा, ठीक है।
तो हम टी के रिस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास देखो जैसे हमने इसके लिए करा था एक्स के लिए, वैसे ही टी ये वाई के रिस्पेक्ट वाई के लिए भी करना है, ठीक है। डी टी बट ये डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन लेके, तो हमारे पास आएगा y double dash into x dot square plus y dot square की power minus one by two minus y dot x dot square plus y dot square की power minus three by two into x dot y double dot plus y dot y double dot plus a square x dot, ठीक है। यहाँ वहाँ पर माइनस है, यहाँ पर क्या होगा, प्लस होगा, ठीक है। अब देखो तो हमने इससे इक्वेशन में जो हमने ये सेवन और एट की वैल्यू क्या रखनी है, सेवन इसकी और इसकी वैल्यू कहाँ रखनी है, ये जो हमने इक्वेशन थ्री ली थी इसमें रखेंगे। तो हमारे पास जब देखो जब हम इसको वैल्यू रख देंगे तो हमारे पास देखो सीधा हम यहाँ पे देखो यहाँ पर से क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पर ब्रैकेट लगा रखा उन्होंने, उसमें ब्रैकेट नहीं लगाया था, ठीक है। तो हमारे पास देखो माइनस यहाँ पर क्या जाएगा, minus two a square x dot हो जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ पर ये प्लस है, यहाँ पर प्लस है, तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या आया, यहाँ पर यहाँ पर क्या आएगा, माइनस आ जाएगा। देखो जब इंटू करेंगे तो जब ये माइनस इंटू होगा, ठीक है, जब हम इसमें वैल्यू रखेंगे माइनस इंटू होगा तो माइनस माइनस आएगा, ठीक है। तो माइनस टू, तो यहाँ पर आएगा minus two a square x dot minus x dot square plus y dot square की power minus three by two into y double dot y double double dot x dot square plus y dot square की y dot square minus y dot x dot x double dot minus x dot square y double dot equal to zero. अब देखो यहाँ से सारा कॉमन निकालने के बाद सारा कट, ये देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, तो एक वाई डबल डॉट इसके साथ इंटू होगा जब इंटू करेंगे, ठीक है। और यहाँ से क्या निकालेंगे, यहाँ पे एक्स डॉट इंटू निकालेंगे, x dot x dot common निकालेंगे, ठीक है, एक्स डॉट कॉमन निकालेंगे यहाँ पर, क्योंकि y double dot x dot square है और यहाँ पे y dot x dot x double dot है, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकालेंगे एक्स डॉट, तो यहाँ से एक्स डॉट से एक्स डॉट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा, two a square, two a square equal to, यहाँ पे पॉजिटिव होना चाहिए था ये भी, ये two a square equal to x dot square plus y dot square की power minus three by two upon, upon ये इंटू है, ठीक है, इंटू यहाँ पर ये इंटू है क्योंकि माइनस थ्री बाई टू लिखा है ना, into x dot x double dot minus x dot y double dot. और यहाँ पर तो हम जब इसको रेसिप्रोकल करेंगे तो यहाँ आएगा positive x dot square plus y dot square की पावर, इन्होंने सब गलत लिख रहे हैं। देखो यहाँ पर क्या है, ये देखो यहाँ पर इंटू है तो इन्होंने यहाँ क्या लिख दिया, यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिख दिया अपॉन में, तो यहाँ पर ये गलत दे रखा है, ये क्या है इंटू में है, ठीक है, जैसे वहां पर था देखो minus three by minus three three की power mine sorry x dot square plus y dot की स्क्वायर की power minus three by two into y dot x double dot minus x dot y double dot आ रहा था, ठीक है। और जब हम इसको रेसिप्रोकल कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये नीचे था तो ये ऊपर हो जाएगा और ये अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा प्लस तो यहाँ पर क्या आएगा देखो, यहाँ पर आएगा ये प्लस होगा, ठीक है, ये क्या होगा plus x dot square plus y dot square की power three by two upon y dot x double dot minus x dot y double dot equal to one upon two a square, one upon two a square. देखो यहाँ से ये वाली इक्वेशन जो हमने ये वाली इक्वेशन निकाली थी और ये वाली इक्वेशन क्या आ रही है, सेम आ रही है, ठीक है। तो हमारे पास देखो दोनों क्या आ रही है सेम, जो Radius of curvature है दोनों के लिए क्या है सेम है। देखो using the value of radius of curvature rho for a parametric curve x equal to x t y equal to y t as found in calculus six and nine both apply that, हमें दोनों से क्या मिलता है, दोनों से rho equal to one upon two a square equal to constant, ठीक है। टू ए स्क्वायर जो हमें रो का फॉर्मूला होता है, ठीक है, two a square equal to constant, ठीक है। तो हमारे पास क्या आया, रो क्या आया हमारे पास one upon two a square, तो हमारे पास क्या है कांस्टेंट आया। This shows that, this shows that extremal are circles, ठीक है। जो Radius of curvature अगर तुमने ज्योमेट्री में पढ़ा होगा, जो Radius of curvature होता है, ठीक है, अगर वो कांस्टेंट है, ठीक है, तो क्या होगा सर्कल देगा। अगर उसकी वैल्यू वन है तो क्या देगा इलिप्स या हाइपरबोला में से एक देगा, ठीक है, इलिप्स या हाइपरबोला, ठीक है, इसे ध्यान रखना। तो एक्सट्रीमल्स आर सर्कल्स, तो हमारे पास क्या मिला एक्सट्रीमल सर्कल मिला, ठीक है। ये हो गया इसका अल्टरनेट मेथड हो गया।
थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो please like share and subscribe. Thank you.